नमस्ते, I am Vanjala, Welcome to my channel, Vanna Dube, Homebook Food Project recipe is Gulab Jamun Gulab Jamun is a very special sweet and this is we also call king of the sweet तो आज हम बना रहे हैं, Diwali special Gulab Jamun और ये हम sweet को king भी बोल सकते हैं, राजा भी बोलते हैं मिठाईयों में तो चलिए हम पहले बनाते हैं, sugar syrup so first I make the sugar syrup, I use two cups sugar, two big cups sugar and two big cup water I add it so equal amount we add the sugar and water तो मैंने दो बड़े कप मैंने शक्कर ली हैं, दो बड़े कप, उसी कप से मैं या कटोरी से शक्कर डालूँगी उसी से मैं नावके दो बरावर हिस्से का पानी भी डाल दूँगी तो हमें बरावर मातरा में डालना हैं पानी और शक्कर तभी हम अच्छा sugar syrup बना पाएंगे चास्नी बना पाएंगे तो चलिए बनाते हैं, यह देखिए हमारी चास्नी आज बोल होने लगे हैं, हम इसमें दूद डाल रहे हैं इसका जो सकर का जो गंढ़ी होती है वह बहार निकल आएगी आज आएद जस्ट रेक टेवल सबीजियों निकल आएगी जस्ट वन टेवल टीसपून मिलक आजिवे ऐस जिटेखिए बेल्स का डीस निकली अब बना लेते हैं अब बना लेते हैं गुलाब जामून तो यह देखिए मैंने हाप केजी लिया है खुआ माबा भी बोलते हैं इसको सो हाप केलो आई टेक दो कंडंस्ट मिल्क एन आई ग्रेड़िट हम इसको ग्रेड़िट इसलिए कर रहे हैं क्योंकि अगर इसमें एक भी दाना थोड़ा सा टाइट होगा या सही नहीं होगा सारी गुलाब जाओं खराब हो जाएंगे तो इस बज़े से मैं इसी कद्दू कस कर लेती हूं आप्टर ग्रेड़ड ग्रेड ग्रेंस्ट मिल्क एड भाइड प Hilिफ फलावर याद लेटर ये अंदन ताइड फ़लावर ये सह ज़े डेट चमच मैंने इसमें सूजी डाल दिये, 1.5 टीस्पून कार्डमम पाउडर, आधी चमच मैंने इलाइची का पाउडर डाल दिया है, and 1.4 टीस्पून बेकिंग पाउडर, एक चौथा ही चमच मैंने डाली है इसमें बेकिंग पाउडर, और इसको अच्छे से मिला लेंगे, डो लगाएंगे, इसका आठा लगा लेंगे, तो अगर आपको लगे कि ये बहुत सफ्थ है या सूखा है, तो आप इसमें 1-2 चमच दूद का या पानी का इस्तमाल कर सकते हैं, लेकिन इसको दीरे दीरे लगाएंगे तो ये बिलकुल सौप्ट हो जाता है, तो आउ आप दे लेप्ट वाइट फ्लावर, इफ यू फिल दिस वेरी हाड, ये यू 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 जू यू जू यू वाटर, और you can also use the milk, any one thing you can use, when you feel dry, तो हम इसका आटा तयार कर रहे हैं, और इसका जो प्रोसेस है, इसे हम ऐसे अपने हाथ के साइता से, इस तरह से इसको आटे को अच्छे से मल लेंगे, गूद लेंगे, so I use the palm to my hand and I use like that and this is we call knead like this, तो हम इस सरे से आटा हमारा तयार हो गया है, now I make the small ball like this, you can make the ball bigger also, your choice, if you like make big gulav jamun, then you take little big size of dough like this, I use medium size I take the medium size and I make the medium size of गुलाब जामू तो अपने एसाब से बनाईए बड़े बनाना है तो आप थोड़े बड़े बना सकते हैं छोटे बनाना है छोटे इसी तरह से मैं बना लेती हूं सारे गोल कर लेती हूं पहले फिर सेकेंगे हम So I make round ball like that and then we defry तो चलिए अब हम इनको सेक लेते हैं So in vegetable oil we defry this gulab javun Oil is hot I just check I add little dough of the gulab javun and this is fry so this is this means this is hot and now I defry when the golden brown color is come this is defry in medium to low heat जब भी आप इनको gulab javun को सेके एकदम कम flame पर ही सेकना है और तेज नहीं करना है नहीं तो अंदर से कच्चे रहेंगे और बहार जल जाएंगे तो यह देखी golden और pink color आ गया है और इसको हम निकाल लेते हैं So now I just take out when the golden and pink color is come pink and goldenness is come So I take out and when I take out I just take out and direct I add in the sugar syrup जैसे ही हम इनको बहार निकालते हैं खड़ाई से इनको कहीं भी रखना नहीं है सीधा हमें sugar syrup में डालना है तो अब यह जाएंगे सीधा sugar syrup में डुपकी लगाने यह देखिए तो अब हमने इसको डाल दिया है इसे हम बीस मिनिट बाद खा सकते हैं आराम से और दो से तीन हपते तक रख सकते हैं चाहिंगा जाला नहीं कहा में कहा हम जाएं बाद 2 खाएं लगे को जाएं, घुजव गारी हम awhile जाएं। इस पालवाशा लूट इसेपिए डेल नहीं बात खाएंग लाप जाएं। आसा करती हों कि सभी को मेरी रैसिपी पसंद आए होगी थैंक्यू सो मच अल आफ यू टू वाचिंग माई वीडियो